नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है उत्तराखंड संक्षिप्त अवलोकन सीरीज, जिसमें हम परीक्षा वाणी का जो पहला चैप्टर है उसके सभी वन लाइनर्स को प्रश्नों के रूप में यहाँ पर कवर करते हैं अतिरिक्त तथ्यों के साथ। इसमें आपको हर वीडियो में 50 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। आज हमारी ये इस सीरीज की दूसरी क्लास है जिसमें हम लेटेस्ट परीक्षा वाणी के संक्षिप्त अवलोकन को यहाँ पर कवर कर रहे हैं। अगर आपने इस सीरीज की पहली क्लास को नहीं देखा है तो आप उसको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सर्वाधिक आबाद गांव वाला जिला कौन सा है? देखिए, उत्तराखंड में टोटल गांवों की जो संख्या है 2011 का ही डेटा अभी उपलब्ध है, जो लेटेस्ट परीक्षा वाणी में भी आपको दिया गया है। 2011 के अनुसार उत्तराखंड में टोटल गांवों की संख्या कितनी है? 16,793। इनमें से जो गैर आबाद वाले गांव हैं उनकी संख्या कितनी है, जहां पर कोई लोग नहीं रहता, उनकी संख्या है 1048। यानी आबाद ग्राम कितने हैं टोटल, इतने नंबर्स नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन फिर भी आपको अच्छे से समझने के लिए याद रहेगा कि ये आंकड़ा कितने हजार के आसपास है, क्योंकि अगर कभी क्वेश्चन आया तो आप आइडिया लगा सकें। जो आबाद गांव है टोटल वो 15,745 के करीब हैं, ठीक है, इसी के आसपास माने गए हैं। इनमें से सबसे ज्यादा गांव आबाद वाला गांव है पौड़ी गढ़वाल, ठीक है, और सबसे कम वाला कौन है? सबसे कम आबाद गांव वाला है आपका हरिद्वार। तो केवल आपने इन सारे नंबर्स को नहीं याद करना है, केवल इतना याद करना है सर्वाधिक आबाद गांव वाला जिला पौड़ी और सबसे कम हरिद्वार। इसी प्रकार दूसरा क्वेश्चन है, सर्वाधिक वन आबाद वाला जिला कौन सा है? तो सबसे ज्यादा वन आबाद वाला जिला है आपका नैनीताल और सबसे कम आपका रुद्रप्रयाग, ठीक है। सर्वाधिक ग्राम पंचायतों वाला जिला कौन सा है? यह क्वेश्चन पेपर में बना है। उत्तराखंड में 2023 के अनुसार टोटल ग्राम पंचायतें कितनी हैं? 7,950। ये वाला नंबर पूछा जा सकता है, ठीक है। सबसे ज्यादा ग्राम पंचायतें पौड़ी गढ़वाल में हैं, लगभग 1212 के करीब हैं, और सबसे कम ग्राम पंचायतें चंपावत में आती हैं, लगभग 313 के करीब। तो टोटल ग्राम पंचायत सबसे ज्यादा और सबसे कम, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। एक और क्वेश्चन आता है, हाल ही में उत्तराखंड में पूछा भी गया था, उत्तराखंड पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ था? तो उत्तराखंड का जो अपना पंचायती राज अधिनियम है वो आपका 4 अप्रैल 2016 को आया था। साथ साथ में इनको नोट करते हुए जरूर चलें। नेक्स्ट है हमारा, राज्य में कुल न्याय पंचायतें कितनी हैं? तो न्याय पंचायत है टोटल 670। सबसे ज्यादा न्याय पंचायतें पौड़ी गढ़वाल में है, लगभग 118 के करीब है, और सबसे कम न्याय पंचायतें उधम सिंह नगर और रुद्रप्रयाग में है, 27-27 न्याय पंचायतें यहां पर स्थित हैं जो सबसे कम है, ठीक है।
इसके अलावा पूछेगा कुल जिला पंचायत कितनी है उत्तराखंड में, तो जिले तेरह हैं, जिला पंचायत कितनी हो जाएंगी, तेरह हो जाएंगी। आपसे पूछेगा उत्तराखंड में टोटल क्षेत्र पंचायत कितनी है, क्षेत्र पंचायत ब्लॉक स्तर पर बनती है। उत्तराखंड में 95 ब्लॉक्स हैं, यानी उत्तराखंड में 95 क्षेत्र पंचायत हैं, ठीक है। और ग्राम पंचायत कितनी है अभी हमने ऊपर देखा। नेक्स्ट है जिला पंचायत सदस्यों का चुनाव होता है। तो देखिए जो जिला पंचायत के सदस्य होते हैं इनका चुनाव 18 या अधिक आयु के लोगों के द्वारा, यानी प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा इनको चुना जाता है। यही क्वेश्चन दूसरे तरीके से आता है कि जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है। तो ये जो चुने हुए सदस्य होते हैं जिनको डायरेक्ट जनता चुनती है, उन सदस्यों के द्वारा अध्यक्ष को चुना जाता है। अध्यक्ष इनडायरेक्टली चुना जाता है, ठीक है, जबकि जो सदस्य हैं वो डायरेक्टली होते हैं। जिला पंचायत में सचिव के रूप में कौन कार्य करता है? तो देखिए जिला पंचायतों का जो सचिव होता है जिला पंचायत समिति का, उसे कहते हैं डीडीओ या डीपीआरओ। डीडीओ का मतलब हो गया डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर और डीपीआरओ हो गया डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज ऑफिसर। क्षेत्र पंचायत में सचिव का कार्य कौन करता है? क्षेत्र पंचायत बनती है ब्लॉक लेवल पर, इनका जो सचिव होता है वो वीडीओ होता है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है। नेक्स्ट है पंचायती राज संशोधन विधेयक 2008 के अनुसार पंचायतों में महिलाओं को कितना आरक्षण है? तो देखिए पंचायतों में महिलाओं के लिए टोटल 50% आरक्षण है। ये क्वेश्चन तीन तरीके से आता है। एक तो आपसे आरक्षण का प्रतिशत पूछा जाता है, इसे कब किया गया 2008, और उस समय मुख्यमंत्री कौन थे, तो भुवन चंद्र खंडूड़ी उस समय उत्तराखंड के मुख्यमंत्री थे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कुल नगर निगम कितने हैं? तो राज्य में नगर निगमों की संख्या कितनी है? टोटल नगर निगम वर्तमान में 9 है, जिसमें देहरादून, हरिद्वार, हल्द्वानी, काशीपुर, रुद्रपुर, रुड़की, ऋषिकेश, कोटद्वार, श्रीनगर शामिल हैं। 9 नगर निगम हैं। इनकी संख्या के साथ साथ ये भी आता है कि इनमें से कौन नगर निगम है कौन नहीं है, क्योंकि केवल 9 है तो आप आसानी से याद कर सकते हैं। कुल नगर पालिका परिषद कितनी है? तो टोटल नगर पालिकाएं परिषद जो लेटेस्ट Pariksha Vani है उसके अनुसार आपकी 42 हैं, और अगर हम नगर पंचायतों की बात करें तो ये आपके टोटल 51 हैं। तो नगर पालिका परिषद 42 है, नगर पंचायतें 51 हैं, और आपके क्षेत्र पंचायत कितनी है, ग्राम पंचायत कितनी है, आपके जिला पंचायत कितनी है, नगर निगम कितने हैं, इन सबको हमने यहाँ पर कवर किया। एक क्वेश्चन उत्तराखंड में ही आपसे पूछा गया था कि राज्य के अंदर नगर स्वायत्त शासन की शुरुआत कब से करी गई, तो उसका वर्ष याद कर लीजिए 1916, ठीक है। जो नगर पंचायतें हैं आपकी 51 नगर पंचायतें, इनमें से 3 नगर पंचायत ऐसी हैं जहां पर इलेक्शन नहीं होता है, केवल सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। कौन कौन सी वो नगर पंचायतें हैं? 3 हैं। कौन कौन सी हैं? एक है आपकी बद्रीनाथ धाम की, एक गंगोत्री की और एक आपके केदारनाथ की। यहां पर इलेक्शंस नहीं होते हैं, मनोनीत किया जाता है, ठीक है।
राज्य की सबसे पहली नगर पालिका कौन सी है? कुछ जगहों पर नैनीताल को दिया गया है, लेकिन जो अभी भी माना जाता है सबसे पुरानी नगर पालिका मसूरी को माना जाता है 1842। नगर प्रमुख या मेयर का चुनाव होता है। अब ये क्वेश्चन वैसे ही है जैसे जिला पंचायत अध्यक्ष का और सदस्यों का। सदस्यों को डायरेक्ट जनता चुन रही थी, अध्यक्ष को जनता नहीं चुनती, लेकिन मेयर के केस में यह उल्टा हो जाता है। नगर प्रमुख या जिसे हम मेयर कहते हैं, नगर निगम का जो प्रमुख होता है, यह डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना गया होता है, तो यह प्रत्यक्ष रीति से होता है। ऐसा नहीं होता है कि जो जनता है वो वार्ड मेंबर्स को चुनती है, पार्षदों को चुनती है और फिर वो पार्षद आपके मेयर को चुनेंगे। राज्य में क्या व्यवस्था है, पार्षदों को भी चुना जाता है और मेयर को भी डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है, ठीक है। तो प्रत्यक्ष रीति से राज्य में मेयर का चुनाव होता है। जो उप मेयर होता है ये अप्रत्यक्ष रीति से होता है। जो सदस्य चुने गए होते हैं, जो पार्षद बनते हैं, वही अपने में से किसी को उप मेयर चुन लेते हैं, लेकिन मेयर जनता के द्वारा चुना गया होता है, ठीक है। राज्य में कैंटोनमेंट बोर्ड यानी सैन्य छावनियां कितनी हैं? तो राज्य में छावनियों की संख्या भी पूछी जाती है, इनकी संख्या है 9। एक है आपकी देहरादून छावनी जो आपके 1814-15 में इसे बनाया गया, राज्य की सबसे पुरानी छावनी है। इसके बाद आती है अल्मोड़ा छावनी 1815 में बनी, लंडौर छावनी 1836 में बनी, नैनीताल छावनी 1841 में बनी, फिर आती है रुड़की छावनी 1853 में बनी, चकराता छावनी 1866 में बनी, उसके बाद आती है रानीखेत छावनी 1871 से, फिर लैंसडाउन छावनी 1887 और फिर आपकी क्लेमेंट टाउन छावनी जो 1940 के आसपास बनी है। तो ये 9 छावनियां हैं, हमने उनके वर्षों को भी यहां पर देखा। वनों के प्रबंधन एवं नियंत्रण हेतु राज्य में वन पंचायतों के गठन की शुरुआत कब होती है? ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। राज्य में वन पंचायतें सबसे पहले 1931 में गठित होनी शुरू होती हैं, ठीक है। तो राज्य में वन पंचायतों का गठन कब किया गया? 1931 में किया गया। कुमाऊं में सर्वप्रथम वन कानून कब बने थे? वन कानून यानी कुमाऊं कमिश्नरी के अंदर जो वन कानून बने वो 1931 में ही बने। 1930 में तिलाड़ी कांड होता है, उसके बाद सरकार को और रियासत को समझ में आ जाता है कि जनता की बात अब थोड़ी माननी होगी। उसी के बाद वन पंचायतें बनने लगती हैं, वन कानून बनने लगते हैं, ठीक है। राज्य के कुल वन क्षेत्र में वन पंचायतों के नियंत्रण में कितना है? तो वन पंचायतों का गठन कब से हो रहा है? 1931 से, ठीक है। 2021 का डेटा लेटेस्ट Pariksha Vani में दिया गया है और इसके अनुसार अब तक उत्तराखंड में बारह हज़ार एक सौ सड़सठ वन पंचायतें हैं और इन वन पंचायतों के नियंत्रण में लगभग अट्ठारह दशमलव छियासी प्रतिशत का वन क्षेत्र आता है। जब हमने कुछ दिन पहले एमसीक्यू वाली सीरीज में देखा था उत्तराखंड के वनों के बारे में, वन रिपोर्ट के बारे में कि वन विभाग के अधीन कितना है, वन पंचायतों के अधीन कितना है, राजस्व विभाग के अधीन कितना है, उसमें हमने देखा था वन विभाग के अधीन आपका लगभग अड़सठ प्रतिशत के करीब है। उसके बाद वन पंचायतों के अधीन है लगभग उन्नीस प्रतिशत के करीब। इसके बाद राजस्व विभाग के करीब है, उसके नियंत्रण में है लगभग साढ़े बारह प्रतिशत के करीब, और फिर निजी आता है लगभग आधा प्रतिशत। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा राज्य सेवा में राज्य के एससी, एसटी, ओबीसी के लिए क्रमशः आरक्षण कितना है। तो देखिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और जो ओबीसी हैं इनके लिए राज्य में उन्नीस प्रतिशत एससी के लिए, चार प्रतिशत एसटी के लिए और ओबीसी के लिए चौदह प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था है। राज्य सेवा में महिलाओं हेतु क्षैतिज आरक्षण कितना है? पंचायतों में पचास फीसदी है, लेकिन जो एग्जाम्स होते हैं राज्य सेवा हैं उनमें महिलाओं के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण है, उसमें तीस प्रतिशत का आरक्षण है। ठीक है, इसमें कंफ्यूजन हो जाता है। एक और चीज ध्यान रखना, पंचायतों में पचास फीसदी है, वन पंचायतों में पचास फीसदी है और राज्य सेवा में तीस फीसदी महिला आरक्षण है। ठीक है, राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया था? अब हम कुछ जो हमारे प्रमुख संगठन हैं उनके वर्ष देखेंगे और प्रमुख नियुक्तियों को देखेंगे। राज्य सूचना आयोग, इसका गठन तीन अक्टूबर दो हज़ार पाँच में किया गया। राज्य के पहले प्रमुख सूचना आयुक्त कौन थे? मुख्य सूचना आयुक्त ये थे आर एस टोलिया। इनका नाम भी कई बार आया है। वर्तमान की बात करें, अप्रैल 2024 में राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त अनिल चंद्र पुनेठा हैं। ठीक है, पहले पूछे जाते हैं ज्यादातर आर एस टोलिया, और कब बने? तीन अक्टूबर 2005 को यह आयोग बना था। राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? तो राज्य मानवाधिकार आयोग ये बना जुलाई 2011 में, और इस आयोग के जो पहले अध्यक्ष थे उनका नाम था विजेंद्र जैन। ठीक है, इनका नाम याद करेंगे। वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष हैं वो विजय कुमार बिष्ट हैं। राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया? तो बाल अधिकार संरक्षण आयोग, सूचना आयोग 2005 में बना उत्तराखंड में भी और देश में भी। मानवाधिकार आयोग देश में 1993 में बन गया था, राज्य में 2011 में बना। राज्य बाल संरक्षण आयोग ये बना राज्य के अंदर 2011 में। इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो अजय सेतिया को बनाया गया था। वर्तमान में राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग की जो अध्यक्ष हैं वो गीता खन्ना है। ठीक है, राज्य अल्पसंख्यक आयोग का गठन कब किया गया? तो राज्य अल्पसंख्यक आयोग मई 2003 में इसे बनाया गया था और इस आयोग के वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं आर के जैन इसके अध्यक्ष हैं।
राज्य विधानसभा के द्वारा सेवा का अधिकार कानून कब बनाया गया था? तो एक काफी इंपॉर्टेंट कानून सेवा का अधिकार कानून राज्य विधानसभा ने 2011 में बनाया और इसी अधिनियम के तहत ये जो कानून बना, इसी के तहत 2013 में सेवा का अधिकार आयोग का गठन किया गया। तो आपसे पूछेगा सेवा अधिकार आयोग अधिनियम कब आया? 2011। और सेवा अधिकार आयोग कब बना? तब आप कहेंगे 2013। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य के पहले राज्यपाल कौन थे? सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन कई बार रिपीट हुआ है और अब हमारे पास लगभग आठ हमारे राज्यपाल हैं, तो इनके क्रम कई बार लगाने को आता है कि कौन किसके बाद बना। पहले राज्यपाल जो थे उत्तराखंड के वो सुरजीत सिंह बरनाला थे। दूसरे राज्यपाल उत्तराखंड के सुदर्शन अग्रवाल थे। तीसरे राज्यपाल बी एल जोशी थे। चौथे राज्यपाल थी मार्गरेट अल्वा, जो उत्तराखंड की पहली महिला राज्यपाल हैं। ठीक है, चौथी वो ओवरऑल क्रम में थी। पांचवें नंबर पे अजीज कुरैशी बने, छठे नंबर पर कृष्णकांत पाल बने, उसके बाद सातवें नंबर पर राज्य की दूसरी महिला राज्यपाल बनी बेबी रानी मौर्य और उसके बाद वर्तमान में गुरमीत सिंह उत्तराखंड के राज्यपाल हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य के पहले अंतरिम मुख्यमंत्री कौन थे? तो राज्य का गठन हुआ सन 2000 में और राज्य के अंदर पहले चुनाव हुए 2002 में। तो 2000 से लेकर 2002 तक उत्तराखंड में एक अंतरिम सरकार चलती है और इस अंतरिम सरकार में दो मुख्यमंत्री हुए। तो राज्य के पहले मुख्यमंत्री और पहले अंतरिम मुख्यमंत्री थे नित्यानंद स्वामी। और अगर क्वेश्चन आएगा राज्य के दूसरे अंतरिम मुख्यमंत्री कौन है, तब आप भगत सिंह कोश्यारी का नाम लेंगे। ठीक है, लेकिन अगर यही क्वेश्चन आ जाए कि राज्य का पहला निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन था, तब आप कहेंगे एन डी तिवारी, जो नारायण दत्त तिवारी थे, ये राज्य के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री थे। अब इनका नाम आपने सिर्फ तब बताना है, वहां पर तब टिक करना है जब आपको देगा निर्वाचित। अदरवाइज आपको पूछेगा उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन है, तो भी नित्यानंद स्वामी बताएंगे, और अगर लिख कर दे देगा अंतरिम पहले कौन है तो भी इनका ही नाम आपने बताना है। ठीक है, अगर निर्वाचित में पूछेगा पहले कौन थे, एन डी तिवारी। और नारायण दत्त तिवारी अभी तक एकमात्र मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने अपने पांच साल का कार्यकाल पूरा किया है। ठीक है, वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं और ये राज्य के बारहवें क्रम के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, अंतरिम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए, जैसा मैंने कहा 2000 से लेकर 2002 तक पहली अंतरिम सरकार चलती है, उसमें अंतरिम विधानसभा अध्यक्ष प्रकाश पंत को बनाया गया था। ठीक है, और जब 2002 में इलेक्शंस हुए उसके बाद जो पहले निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष बने वो यशपाल आर्य बने। तो क्वेश्चन आएगा अंतरिम सरकार में कौन था विधानसभा का अध्यक्ष, या फिर सिर्फ क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड विधानसभा का पहला अध्यक्ष, दोनों में आपने प्रकाश पंत को बताना है, लेकिन अगर उसने निर्वाचित डाल दिया तब आप यशपाल आर्य को बताएंगे, ठीक है। वर्तमान में अप्रैल 2024 में ऋतु खंडूरी उत्तराखंड विधानसभा की अध्यक्ष हैं और ये उत्तराखंड की पहली महिला राज्यपाल और ये उत्तराखंड की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष हैं, ठीक है। प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष कौन थे? तो हमारी विधानसभा के जो पहले उपाध्यक्ष थे वो विजय बर्थवाल को बनाया गया था। उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो नैनीताल हाईकोर्ट, अगर आपसे इसके गठन की तिथि पूछेगा, कल ही हमने देखा था 9 नवंबर 2000 को ही इसका गठन हुआ था। उत्तराखंड हाईकोर्ट के, नैनीताल हाईकोर्ट के जो पहले चीफ जस्टिस थे अशोक अभेंद्र देसाई, ए ए देसाई इनको लिखा जाता है, ठीक है। वर्तमान में कौन है? वर्तमान में उत्तराखंड की जो चीफ जस्टिस हैं वो जस्टिस ऋतु बहारी हैं, जो कि उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। प्रथम महाधिवक्ता कौन थे? तो राज्य के पहले महाधिवक्ता ये थे एलपी नैथानी, और पहले महाधिवक्ता निर्वाचित सरकार में, क्योंकि पहले अंतरिम सरकार चली तो यहां पर भी दो पद आ गए। ज्यादातर आपको केवल पहला महाधिवक्ता पूछा जाएगा, आपने एलपी नैथानी को याद करना है। मेहरबान सिंह नेगी का नाम तब लेना है जब आपसे पूछेगा निर्वाचित कौन थे पहले, जो निर्वाचित सरकार के महाधिवक्ता बने। अंतरिम सरकार में महाधिवक्ता एलपी नैथानी थे, ठीक है। प्रथम महाधिवक्ता निर्वाचित सरकार में कौन थे? मेहरबान सिंह नेगी। राज्य विधि आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो राज्य विधि आयोग के पहले अध्यक्ष जस्टिस धर्मवीर शर्मा थे, जो 2011 में इस आयोग के अध्यक्ष बने। वर्तमान में राज्य विधि आयोग के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है राजेश टंडन, ठीक है। राज्य वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो राज्य वित्त आयोग का पहला अध्यक्ष आर के धर को बनाया गया था और राज्य वित्त आयोग 2001 में बना था, ठीक है। 2000 में तो राज्य बना, तो सारे ये जो प्रमुख आयोग है, शुरुआती वित्त आयोग हो गया, ये कब बना? 2001 में। राज्य महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन थी? तो राज्य महिला आयोग, इसकी पहली अध्यक्ष श्रीमती संतोष चौहान थी, ठीक है। वर्तमान में कुसुम कंडवाल इसकी अध्यक्ष हैं। राज्य एससी आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो अनुसूचित जाति आयोग के जो अध्यक्ष हैं राज्य में वो मुकेश कुमार हैं, ये हम वर्तमान की बात कर रहे हैं। और एसटी आयोग की बात करें तो लीलावती राणा यहाँ के अध्यक्ष हैं। राज्य लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो Ukpsc के पहले अध्यक्ष, इनका नाम था एनपी नवानी। और वर्तमान की बात करें रविदत्त गोदियाल यूकेपीसीएस के आपके अध्यक्ष हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो जो Uksssc है, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, इसके पहले अध्यक्ष आरबीएस रावत थे। वर्तमान में इसके अध्यक्ष गणेश सिंह मार्तोलिया हैं।
प्रथम राज्य लोकायुक्त कौन थे? तो राज्य के पहले लोकायुक्त ये कौन बनाए गए थे? एस एच ए रजा को बनाया गया था। राज्य के पहले मुख्य सचिव कौन थे? तो राज्य के पहले मुख्य सचिव अजय विक्रम सिंह थे। वर्तमान में उत्तराखंड के जो मुख्य सचिव हैं उनका नाम है राधा रतूड़ी और ये उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य सचिव हैं। ठीक है, प्रथम पुलिस महानिदेशक कौन थे? तो राज्य के पहले डीजीपी अशोक कांत शरण थे और वर्तमान में बात करें अभिनव कुमार राज्य के डीजीपी हैं। ठीक है, तो ये कुछ प्रमुख नियुक्तियां जो प्रथम भी रहे और उनके साथ हमने कुछ जो इंपॉर्टेंट हैं उनके वर्तमान प्रमुखों को भी देखा। अगला है हमारा लाखू गुफा, लुईथाप, पेटशाल आदि पुरास्थल कहां पर स्थित हैं। अब हम सामान्य परिचय से हटकर इतिहास वाले वन लाइनर्स में एंटर कर चुके हैं। लाकू गुफा, लुईथाप, पेटशाल ये सारे पुरा स्थल आपके अल्मोड़ा जनपद के अंदर स्थित हैं। लाखू उडियार के बारे में कई बार हमने बात करी है। लाखू उडियार अल्मोड़ा में आपके सुयाल नदी के तट पर स्थित है। इसकी खोज 1968 में एमपी जोशी के द्वारा करी गई। जो सुयाल नदी है जिसके तट पर यह लाखू गुफा है वो कोसी की सहायक नदी है, इसको भी हमने देखा था। यहां से हमें कई सारे शैलचित्र मिले हैं और इसका विषय क्या दिया गया है? विषय है इसका सामूहिक नृत्य। लाखों उडियार किस आकार का है? तो नागफनी के आकार का है, यह भी पूछा जाता है। राज्य का सर्वोत्तम शैलाश्रय इसी को माना जाता है। ठीक है, प्रागैतिहासिक काल का इस गुफा को माना जाता है। इसी प्रकार लोहिथाप हो गया, ये भी अल्मोड़ा में है आपका। पेरशाल हो गया, ये भी आपका अल्मोड़ा में पड़ता है। ग्वारकिया गुफा, किमनी गांव गुफा, मलारी गांव आदि पुरा स्थल कहाँ है? तो गोरखा उडियार, किमनी गांव, मलारी गांव, ये सारे पुरा स्थल चमोली जनपद में पड़ते हैं। राज्य के किस प्रागैतिहासिक पुरा स्थल से 5.2 किलो का सोने का मुखौटा मिला है? तो 5.2 किलो का सोने का मुखौटा, सोने का मुख आवरण, ये हमें मलारी गांव चमोली से मिला है। ठीक है, 2001-2 में जब यहां पर खुदाई करी गई तब हमें यह सोने का मुकुट मिला था। किस पुरा स्थल से नीले रंग के शैलचित्र हमें प्राप्त हुए हैं? तो देखिए, नीले रंग के शैलचित्र हमें उत्तरकाशी में हुडली से मिले हैं। और अगर पूछेगा सफेद जो हमें शैलचित्र मिले वो कहां से मिले हैं, वो किमनी गांव से हमें देखने को मिले हैं। ठीक है, और अगर पूछेगा योग करते हुए मानव आकृतियां हमें कहां से मिली हैं, वो हमें अल्मोड़ा के फलसीमा से मिली हैं। ठीक है, आठ ताम्र मानव आकृतियों की प्राप्ति कहां से हुई है? तो आठ ताम्र मानव आकृतियां ये हमें पिथौरागढ़ के बनकोट से मिली हैं। किस प्रागैतिहासिक स्थल से शैल चित्र में योग मुद्रा में मानव का चित्रण किया गया है? जैसा मैंने कहा मनुष्य को योग करते हुए दर्शाया गया है, कहां पर? फलसीमा अल्मोड़ा के अंदर। चौदह नर्तकों का सुंदर चित्रण किस शैल चित्र में किया गया है? तो चौदह नर्तकों का शैल चित्रण, चौदह नर्तकों का जो हमें शैल चित्र मिला है वो कसार देवी अल्मोड़ा से हमें देखने को मिला है। ठीक है, उत्तराखंड के आदि इतिहास के प्रमुख स्रोत क्या है? तो आदि इतिहास का जो प्रमुख स्रोत माना जाता है उत्तराखंड का, वो पौराणिक ग्रंथों को माना जाता है। अगले वीडियो में हम इसके और डिटेल क्वेश्चंस को कवर करेंगे, कौन-कौन से पौराणिक ग्रंथ आते हैं जो आपके यहां से शुरू होते हैं। जैसे उत्तराखंड का पहला उल्लेख किस धार्मिक ग्रंथ में हमें देखने को मिलता है? तो राज्य का पहला उल्लेख हमें ऋग्वेद में देखने को मिलता है। उत्तराखंड का पहला उल्लेख किस ग्रंथ में किया गया है? ऋग्वेद में। ऋग्वेद को सबसे प्राचीन, सबसे पुराना वेद माना जाता है। ऋग्वेद में उत्तराखंड के लिए क्या कहा गया है? तो ऋग्वेद में उत्तराखंड के लिए देवभूमि या मनुष्यों की भूमि कहा गया है। ठीक है, किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है? तो उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द भी प्रयोग होता है और यह किस ग्रंथ में है? ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में है। ठीक है, स्कंद पुराण में उत्तराखंड की सर्वाधिक चर्चा की गई है, क्षेत्र को क्या कहा गया है? उत्तराखंड का पहला उल्लेख ऋग्वेद में आता है, लेकिन सबसे ज्यादा जो उल्लेख है वो स्कंद पुराण में किया गया है। और स्कंद पुराण में उत्तराखंड के लिए मानसखंड और केदारखंड, मानसखंड कुमाऊं के लिए, केदारखंड गढ़वाल के लिए प्रयुक्त किया गया है। ये क्वेश्चन बनता है कि किस पुराण में मानसखंड का, केदारखंड का उल्लेख है? आप कहेंगे स्कंद पुराण। किस पुराण में गढ़वाल को केदारखंड कहा गया है? आप कहेंगे स्कंद पुराण। स्कंद पुराण में गढ़वाल को क्या कहा गया है? तब आप कहेंगे केदारखंड। इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। जो आपका हरिद्वार से लेकर हिमालय तक का क्षेत्र है उसे स्कंद पुराण में केदारखंड कहा गया है और नंदा देवी पर्वत से लेकर कालगिरी तक का जो क्षेत्र है उसे मानसखंड कहा गया है। ये क्वेश्चन भी पेपर में आता है। ये वाले टाइप के क्वेश्चन आपको ज्यादातर कथन वाले क्वेश्चन में देखने को मिलते हैं। इनमें से कौन सा कथन सही है और इनमें से कौन सा कथन गलत है। तो केदारखंड का विस्तृत कहां से कहां तक है उसको याद करेंगे और मानसखंड का कहां से कहां तक है उसको याद करेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने 50 और क्वेश्चंस को यहां पर कवर किया। सभी को हमने प्रश्नों के रूप में, वन लाइनर के रूप में देखा और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर करते हुए चले। हमने प्रमुख नियुक्तियों को देखा, प्रमुख आयोगों को देखा, वर्तमान में कौन प्रमुख है जो इंपॉर्टेंट है उनको देखा। फिर हमने हिस्ट्री वाले पोर्शन की शुरुआत करी। कल के वीडियो में आपको हिस्ट्री के ही ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो इसका हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.